Hello everyone, Welcome to Kermy Career अकरमी करियर में आपका स्वाकत है आज में बताने चाहिए टैलीर्पी 9 माईन का जो आपका कोर चल रहा है तो उसमें आप कैसे सेल्स रिटर्न के एंटी को करोगे कैसे आप सेल्स की डिटर्न करोगे जो आपने गया किया है गोट्स को सेल कि या उसको रिटान अगर कोई करता है कस्टमर तो उसको आप एंटी कैसे करोगे तो वो आज हम आपको बताएंगे अगर आप में चानल पे नहीं है तो सुस्क्राइब बटन प्रेस का लिजे का बेल अकान सबा लिजे का जिससे वीडियो उसका लेटस नोडिफिकेशन मिल सके और कोई भी डाउट सेगा तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते कोई नया कोर्स आपको लांच करवाना है तो आप मुझसे कमेंट में बताएंगे वो मैं कोर्स का प्लेइलिस्ट आपके लिए बनाओंगी तो चली यहाँ पर मॉल लिमिटिट नाम की ये कंपनी मैंने क यहाँ परेंगे तो यहाँ पाच दिफान में वाप को जाएंगे तो यहाँ पर यहाँ पर इस्ट लगाया हो का वा पको यहां पे शू होगा यानि कि GSTRGB में आपका जो है रिटर्न की मतलब आपका जो सेल्स है उसकी एंट्री शोगी रिटर्न की तो हम आप भी करेंगे तो वो आउटवर्ड कहलाता है तो यहाँ पर आउटवर्ड सप्लाई आपको शो हो रही है अंटर करते हैं इसको डिस्पले करना है आपको एंट पर आ रहा है आपका एडर सगेरा भी इसमें है और इन्होंने क्या किया है अम्मूल का जो है पनीर खरीदें डिनर सेट खरीदें स्टी सीज्टी लगा तो इसी में मैं कुछ रिटर्न कर रहें तो क्या से करेंगे तो फटा फट इसकाप की से हम बैक्ष आते और कहां आते ह पर हमें क्या करना है एंटर करना है और यहां पर डाविट नोट नहीं डिस्पले हो रहा है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है आपको अप्ट्याल फंक्शन की नहीं प्रेस करनी है अप 11 फंक्शन की प्रेस करनी है और यहां पर जो आपका एक्खा यूज केंड़ नॉट शोग जाएगा आपको गड़ेदे नोट केंटि करने कियोंकि जैब आप सेल कारे हो तो जो आपका कस्टमर है वह आपको रिटर्न कर रहा है थीकए तो वह आपका क्या कहलाता है सेल्स रिटर्न कराता आप यहांपे original invoice number पूछ रहा है तो वो हम question में चाक के check करते हैं कि आपका original invoice number क्या था okay तो यहाँ पर हमारा invoice number है 12506 तो हम उसको यहाँ पर paint करेंगे यहाँ पर check कर लेते हैं एक बार आप copy paste भी कर सकते हो 12506 okay तो यहाँ पर हम 12506 लिखेंगे और copy करेंगे अगर आपको यहाँ पर telly में paste करना all control भी paste करेंगे यहाँ पर date आप change करना चाहो तो कर सकते हो मैं यहाँ पर अभी change नहीं करेंगे और return का रहे हैं तो return आप cash दे रहे हो चेक में दे रहे हो तो वो condition आप कर सकते हो यहाँ पर मैं cash दे रहे हूँ return जो कर रहा है उसको cash हम provide कर रहा है order number tracking ID आपका जो payment method है वो सारी चीज़े आप यहाँ पर लिखेंगे बायार का address अप address क्या हो जाएगा address यहाँ पर return का address आपका है decolony आपका लखनों की तो वही है यहाँ पर हम लिख लेंगे decolony आपकी लखनों की आ जाएगी तो वह आपका पार्टी का address हो जाएगा तो आपको यहाँ पर type करना होगा अपर अपर आपका जीएस्टी है वो रागुलर है जीएस्टी नमबर आप डालेंगे मैं यहाँ पर नहीं डालेंगे आप अपना जो भी बिल्स होगा उस पर जीएस्टी नमबर इस तरीके से करेक्टर से और नमबर्स का mix होता है वह आपको डालना होगा सेल्स यहाँ पर आप क्या करे हो जो आपने सेल्स के उसी को तो रिटर्न करे हो तो यहाँ पर आपका सेल्स रिटर्न का लेजर बना लेते हैं तो यहाँ पर हमने क्या लिखा सेल्स रिटर्न लिखेंगे और यहाँ पर लेजर उसका बना लेगे सेल्स रिटर्न लिख दिया आप हैाँ पर हम च्पास्ट के लिए था हुआँ है तो हमें क्या रिटर्न पर अमूल ऑपका है मृप्रियस किया था उस रिटर्ण किया रहे है तो यहां पर मैं कारी हूँ आपका 3-4 pieces को रिटर्न का रहे हुआ आमाउंट आ रहा है आप इसमें अमाउंट चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हैं फिर next हमने क्या खरीदा टेनरसेट ले लेते हैं यहांपर one pieces आपका यहां पर one pieces आ रहा है रिटरन में एंटर गरेंगे एंटर गरेंगे एंटर करके double quote से बापस आएंगे अब इसमें SGST, CGST लगा देंगे Okay, SGST टेक्स आपका आजाएगा Amount इसका description कुछ नी डालना Enter करेंगे अब यहाँ पर CGST डालना है CGST आगया Enter करेंगे Enter यहाँ पर आपका दोनों टेक्स आगये SGST भी आगया CGST भी आगया 4 पीस हमने किया Return के है 4 packet Amol paneer के Dinner set के कितने packet जो piece है 1 piece इसका return किया 12 जो pieces को हमने Dinner set खरीदा था उसमेंसे हमने 1 piece return का दिया इसके 4 return का दिया हमने 1 इसका रखा 1 इसका रखा Okay हमने जादा quantity भी या फिर हमारा यूज नी हुआ कुछ भी आप समा सकते हैं अच्छा हमने जो सेल्स किया था यहां पर माइनस में आ रहा था वो इसलिए था क्योंकि हम ने वह गोड्स पर्चेस नहीं किया था तो आप वो गल्ती मत करेगा आप पहले गोड्स को पर्चेस करेगा अगर एक ही कंपनी का काम है अगर सिर्फ साल साल करना है तो आप सिल्क कर सकते हो निका ऑके तो यह छीज मैंने करी थी आप इसको में क्या रहते हैं एकसेपट अप यहां पर क्या बता रहता है तो चलिए देखते हैं इसको एंट्री करके अगर हो चाती है 01256 आंटर डीट वही रहेगी पार्टी का नेम शर्मा हो गया अगर आप रिटर्न करें तो केश्मीं अगर नाम से खरें तो नाम से अंटर एंटर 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 अब यहां पिया जाएगा चैसल को क्या है इसको रिटर्न कर देए इसमेंट्ड अब यहां पर आपका क्योंकि हमने बन ही अभी purchase करी ती इसको sell किया था अब यहां पर आपका टेक्स आ जाएंगे इसमें SGST-CGST दोनों लगा देंगे यहां पर SGST आपका टेक्स आगया एंटर करेंगे एंटर और से पेला करेंगे और करेंगे एंटर यहां पर इसे तरीकर से आपको एंटर करने के लिए फटा-फटान बैक्स आपे और हम reports पर जाते हैं, reports पर जाने के बाद ही हम इसको check करते हैं, reports पर जाने के बाद हम यहाँ पर check करेंगे gst2 पर, gst2 पर ही हमारी returns की एंटी शो होती है, show होंगी, या पिर आप gst3 में भी check कर सकते हैं, returns के देखे आपका show हो रहा है, on the supplier, above, इस तरीके से odd words की एंटी आपको show हो होंगी, okay, अगर आपको gst1 में check करना है, तो gst1 में भी सारी एंटी's check कर सकते हो, तो अलग-अलग reports रहती है, okay, आज के लिए इतना ही रखते हैं, thank you watching this video, have a nice day.